प्रभु येशु के पावन और सामर्थी नाम पर मैं आप सब की सलामती की दुआ करता हूँ प्रेजनों मेरे साथ एक मन एक प्राण एक चित होकर प्रभु की महिमा करें और मैं विश्वास करता हूँ कि प्रभु आपको स्पर्ष करेगा और चंगाई प्रधान करेगा प्रार्थना करना आध्यात्मिक योद्ध हैं जब हम प्रभु की हजूरी में बैठते हैं, तो हम अपना समय जाया नहीं करते हैं, परन्तु हम प्रभु की उपस्तती को महत्व देते हैं प्रभु का वचन दूसरा इतिहास करंथ अध्याय साथ पत संख्या 14 में हमसे कहता है तब यदि मेरी अपनी प्रजा विनेपूर्वक प्रार्थना करेगी, मेरे दर्शन चाहेगी और अपना कुमार्ग छोड़ देगी, तो मैं स्वर्ग से उसकी सुनूँगा, उसके पाप शमा करूँगा और उसके देश का कल्यान करूँगा स्त्रोदकार केता है, मेरी दुहाई तेरे पास पहुँचे, मैं तुझ से प्रार्थना करता हूँ, हे मेरे राजा, हे मेरे इश्वर प्रियेजनों हमारी दुहाई प्रभु के पास पहुँचे आईए हम एक साथ मिलकर उसकी स्तूति करें अराधना करें, वंदना करें हो तेरी स्तूति मारा राधना करता हो मैं तुझसे ये दार्धना महिमा से तेरी तो इस जगा खबर जो भी तुझा है तो यहाँ पे कर आले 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 आफुजया मन ही मन प्रभु की इस्तोती करते जाएं अराधना करते जाएं उसका नाम सिमरते जाएं अपना ध्यान प्रभु की ओर लगाएं प्रभु का वचन कहता है जो अपनी आखें प्रभु की ओर उठाते हैं वे सदा आनन्दित रहते हैं जो अपना चित उसमें लगाते हैं उन्हें किसी चीज की कमें और घटी नहीं रहे आपका घर प्रभु की दया से उसकी मामोरी से भर जाए करुणा से तेरी नया दिन दिखाता है डाल बन कर मेरी मुझी बचाता है करुणा से तेरी नया दिन दिखाता है दाल बन कर मेरी मुझी बचाता है जब मैं भूकारू तू दोड़े आता है जब मैं गिरू मुझी उठाता है आले, आलेलूया, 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 आले, आलेलूया, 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 अपने हातों को अपने सीने पर लगा, रभू आपको मसा करे, स्पर्ष करे, चंगाई प्रधान करे, आप लोगों पर अधिकार ले, आपके जीवन में किसी प्रकार की कमी या घटी न रहे, लुकस का सू समाचार अध्याए 21 पत संख्या 36, प्रभू ये कहता है, जागते रहो और सब समय प्रार्थना करते रहो, जिससे तुम इन सब आने वाले संकटों से बचने और भरोसे के साथ मानव पुत्र के सामने खड़े होने के योगे बन जाओ, क्योंकि प्रभू कहता है, लुकस का सू समाचार अध्याए 22 पत संख्या 31, शिमोन शिमोन, शैतान को तुम लोगों को गेहूं की तरफ फटकने का अधिकार मिला है, अनुमती मिली है, परन्तु मैंने तुम्हारे लिए प्रार्थना की है, प्रभू हमारे लिए बिच्वाई करता है, इसलिए पड़े मन से, आत्मा की सच्चाई से हम प्रभू की स्तुति करते जाएं। आनन के साथ सारे जहां में तुझसा कोई नहीं, तुझको छोड़ कर अभो ही है नहीं। सारे जहां में तुझसा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभू है ही नहीं कुटने मैं देखू बस तेरे सामरी तु मेरा प्रभू तु है मेरा खुदा Alleluia, Alleluia, Alleluia Alleluia प्रभु कहता है संकट के समय तुम मेरी दुहाई दो और मैं तुम्हारा उद्धार करूँगा और तुम मेरा सम्मान करोगे जीहा प्रियेजनो इस वक्त आप में से जितने भी लोग प्रभु की दुहाई दे रहे हैं प्रभु आपकी प्राथना को सुन रहा है बाइबल हमें बताती है दरिधर की प्राथना बादलों को चीरते हुए प्रभु के कानों तक पहुँचती है और वो उनकी प्राथनाओं को सुनता है हमारी दुहाई भी प्रभु के पास पहुँचे जिस विशेश मकसद के लिए हम प्रात्ना कर रहे हैं प्रभु अमारे जीवन में उसे पूरा करे करोना से तेरी नया दिन दिखाता है डाल बन कर मेरी मुझी बचाता है करगां से तेरी नए दिल दिखाता है तानकर तेरी मुझी बचाता है जब मैं फुकारूं तो दोड़े आता है जब मैं किरूं मुझी उठाता है आले, आलेलुया, आलेलुया, आले, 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 आल हमारे जीवन में अनेक ऐसी विश्यम परिस्थितियां आती हैं जब हम अपने जीवन में निराश हो जाते हैं प्रिये जनो जितना दुख बड़ा हो जाए उतनी ही प्रार्थना मजबूत हो जानी चाहिए प्रार्थना दुगनी हो जानी चाहिए इन विशम परिस्थितियों में प्रभू को पुकारना आग्रह के साथ ये और जादा बढ़ जाना चाहिए जब ये शुमसी गेटसमनी बाग में प्राण पीड़ा सह रहे थे उन्हें मालूम था कि वो दुख सहन करने वाले हैं तो उन्होंने पुकार पुकार कर कहा आशू बहाते हुए उन्होंने पिता को पुकारा उन्होंने अपना खूम का पसीना बहा दिया उन्होंने प्रार्थना को दुगना कर दिया और इसी प्रार्थना के द्वारा उन्हें सामर्थ मिला और वो क्रूस को उठा कर चल इसलिए प्यारे भाईयो और वेनो प्रभू हमें बताता है कि तुम जागते रहो जिससे कि तुम परिक्षा में ना पड़ जाओ गित्समनी बाग में प्राथना करते समय प्रभू के शिश्य सो गए और वो जाग नहीं सके शैतान ने पत्रस को बहका दिया क्योंकि वो सामर्थ पिता से प्राप्त नहीं कर पाया था क्योंकि वो सोता रहा तो संत पौलुस लिखता है जो सोता है वो रात को सोता है जो मदिरा पीता है वो मदिरा पीता रहता परन्तु तुम लोग तु जोती की संतान हो इसलिए तुम जोती की संतान की तरह आचरन करो जैसे प्रभु येशु ने रोते गिडगडाते हुए प्रभु से प्रार्थना की तुम भी करो प्रभू इसलिए हमसे ये कहता है क्योंकि हमारी लड़ाई इस संसार के नायक से है हमारी लड़ाई मनुश्यों से नहीं है हमारी लड़ाई आकाश के दुष्ट आत्माओं से है हमारी लड़ाई संसार के अधिपतियों अंदकार की शक्तियों से है शासकों से है इसलिए प्रभू ये कहता है तुम लोग जागते रहों ताकि तुम प्रलोभन में न पड़ जाओं शेतान तुम्हें बहकाए नहीं क्योंकि उसे अनुमती मिली है कि वो तुम को गेहूं की तरहां फटक सकता है और वो यही ताक में रहता है कब तुम्हें फाड़ खाए वो गूमता फिरता है विचरता है इसलिए प्रिये जनो प्रभू से दया की याचना करते हुए हम इन वचनों को दहराएं और प्रभू हमें आशेश प्रदान करे हालिलूया दाइना हाथ उठा कर वचन दोराएंगे हालिलूया प्रभू का वचन कहता है अफेसियों का पत्र अध्याई छे बच संक्या 10 और उससे आगे हमारी लड़ाई नेरे मनुश्यों से नहीं बलकि इस अंधकार में संसार के अधिपतियों संसार के अधिपतियों अधिकारियों तथा शासकों और आकाश की दुष्ट आत्माओं से है हालिलूया तुम लोग प्रभू के अस्तर शास्तर धारन करो जिससे की दुर दिन में तुम लोग शेतान का सामना करने में समर्थ हो जाओ हालिलूया तो प्रेजनो आध्यात्मिक जीवन एक संघर्ष है प्रार्थना करना एक आध्यात्मिक युद है प्रभू की हजूरी में समय बिताना एक आध्यात्मिक युद है और ये युद आकाश की दुष्ट आत्माओं से हैं ये युद अंदकार में संसार के अधिपतियों शासकों प्रशासकों से हैं और जब हम प्राथना करते हैं तो प्रभू हमें सामर्थ देता है वो हमें आशिश देता है वो हमें अपनी रू का मसा प्रदान करता है और वो आत्मा हमें परमिश्वर की राह पर ले चलता है तो प्रियजनों ये इबादत ये प्रार्थना एक युद के जैसे हैं जब अचन बोला जाता है तो शेतान का सिरदर्द होने लगता है जब गुठनों पर हम आते हैं तो उसे और ज़्यादा परेशानी होती है जब हम डेलिवरेंस को क्लेम करते हैं तो प्यारे भाईयों और बेनों उसे और ज़्यादा परेशानी होती है जब हम उसे आदेश देते हैं कि वो प्रभू के लोगों को छोड़े तो वो चिलाता है और चिलाते हुए जैसा कि ईसा के जमाने में अब दूद ग्रस्तों से जब वो निकलता था उन्हें तोड मरोड कर धर्ती पर फेक देता था और निकल जाता था वैसे ही आज भी होता है प्रभू के वचन से वो डरता है अगर उसे किसी चीज का डर है तो वो है प्रभू का वचन और इस वचन को पवित्र आत्मा हमें समझने के लिए आशिश प्रदान करता है इसलिए हम पवित्र आत्मा की अगवाई में जाएंगे पवित्र आत्मा हमें प्रभु के सिहासन की ओर ले चले और हमें शक्ति प्रदान करे आत्मा से भर दे मुझे जहां भी मैं जाओ गीत तेरे गाओ जहां भी मैं जाओ गीत तेरे गाओ ऐसा ये सुकर दे मुझे आत्मा से भर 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 दे मुझे तू है मुदची मेरा रोशन है चहरा तेरा दे दे नहीं जिन्दगी सब खुश बददे मेरा ते दे नहीं जिन्दगी सब खुश बददे मेरा जहां भी मैं जाओ दीद तेरे गाओं ऐसा ये सुखर दे मुझे आत्मा से बर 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 दे मुझे देता है तू जिन्दगी तो ही मेरी बंदगी सब कुछ तेरे पास है देता है तू हर खुशी सब कुछ तेरे पास है देता है तू हर खुशी जहां भी मैं जाओ देत तेरे गाल ऐसा ये सुकर दे मुझे आत्मा से बर दे मुझे आत्मा से बर दे मुझे आत्मा से बल गई मुझे आत्मा से बल गई मुझे तू है मुझे मेरा रोशन है चेहरा तेरा तू है मुझे मेरा रोशन है चेहरा तिरा दे दे नई जिन्दगी सब कुछ बदल दे मेरा ने दे नई जिन्दगी सब कुछ बदल दे मेरा जहां भी मैं जाओ दीत तेरे गाओ जहां भी मैं जाओ दीत तेरे गाओ ऐसा ये सुखर दे मुझे आत्मा से बर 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 दे मुझे हलेलुया हलेलुया हे प्रभु येसु पवित्र आत्मा के द्वारा मेरे जीवन में मेरे परिवार में मैं आपकी अराधना करता हूँ आपकी महिमा गाता हूँ आलेलूया ईसा ने कहा जागते रहो प्रार्थना करते रहो जिससे कि तुम परिक्षा की घड़ी में ना पढ़ जाओ आलेलूया रभु येशु कहता है मार्कुस कसु समाचार अध्याए नौ पत संक्या उन्तिस इस जाती की आत्माएं बिना उक्वास बिना प्रार्थना के नहीं निकाली जा सकती आलेलूया प्रेजनों प्रभु येशु कहता है अगर आपको दुष्ट आत्मा से लड़ना है तो उक्वास प्रार्थना और तपस्या की आवशक्ता है क्योंकि ये दुष्ट आत्माएं बिना उक्वास और प्रार्थना के नहीं निकाली जा सकती तो येशु के जीवन में कठिन परिस्थितियों का उनको सामना करना पड़ा वो निरंतर अब्दूद ग्रस्तों को चंगा करते दुष्टा आत्माओं को निकालते मुर्दों को जिलाते गिरासा का अब्दूद ग्रस्त बाइबल हमें बताती है कि जब उसने येशु को अपनी ओर आते देखा तो वो दूर से ही चिलाने लगा कहने लगा तुझे हमसे क्या समय से पहले तु हमें सताने क्यों आ गया है प्रभू उसे डाटते और चुप रहने का आदेश देते और उससे निकल जाने का वो उन्हें आदेश देते थे प्रेजनो प्रभू येशो योहन के सूसमा चारद्य दस प्रभू येशो कहता है मैं इसलिए आया हूँ कि तुम जीवन प्राप्त करो परिपून जीवन प्राप्त करो इसलिए प्यारे भाईयो और बेनो प्रभू हमें चेतावनी देता है कि तुम साबधान रहो क्योंकि तुमारा शक्त्रू शेतान दहाडते हुए शेर के समान विचरता फिरता है कब किसको फाड़ खाए कब किसको प्रलोबन में डाले प्रेजनो हम इस उप्वास प्रार्थना के द्वारा बंदगी के द्वारा अपने आपको सुद्रड करें अपने विश्वास को ध्रड करें क्योंकि शेतान अमारे जीवन में शक उत्पन करता हमारे जीवन में हमें निरुत्साह कर देता है हमें निराश्वा में डाल देता है हमें अस्मंजस में डाल देता है और हमें अनेक प्रकार के दुखों, कश्टों और प्रलोबनों में डालता है वो हमें हारने पर मजबूर कर देता है और अंत में जब व्यक्ति हार जाता है तो वो आत्मा हत्या करने का निरने लेता है जब सब रास्ते बंद हो जाते हैं तो ऐसी परिस्तिती में प्रभु को याद करना वो आपकी प्रार्थना को सुनेगा और आपको सामर्थ देगा आपको बच्छन दिये जाएंगे पवित्र आत्मा जो सहायक है आपकी अगवाई करेगा और आपको आशीश प्रदान करेगा हालेलूईया ए प्रभु येसू मेरे जीवन में मेरे परिवार में शांती आजाए चंगाई आजाए मेरे शरीर पर मेरे जीवन पर बीमारियों का रोगशक्तियों का कोई अधिकार नहीं है कोई अधिकार नहीं है सारा अधिकार मैं आपको देता हूँ हालेलूईया हालेलूईया तो प्रिये जनों प्रभु का वचन कहता है शोकगीत अध्याई 2 पद संक्या 18 ये समय कठिन है और ये दिन बुरे है इसलिए आप लोग सतर करें द्रड़ता के साथ प्रभु में लीन रहें उसके वचन को पालन करें और वो आपकी रक्षा करेगा निर्गमन गरंथ अध्याई 17 पद संक्या 10 मुसा हात उठा कर हारुन और उर के साथ प्राथना कर रहा था जब इस्राइली योश्वा की अगवाई में अमालेकियों से युद कर रहे थे तो मुसा हारुन के साथ और उर के साथ हातों को उठाते हुए पिता से प्राथना कर रहा था जब मुसा के हाथ नीचे जाते तो एक और से उर्प उसको पकड़ता और दूसरी और से हारुन उसको पकड़कर उचा करते थे जब वो ठक जाता था तो उसके कोहनियों के नीचे वो पत्थर की टेकनी लगा दिया करते थे ताकि उसके हाथ उँचे रहे और जितनी देर मुसा के हाथ उँचे रहते थे इबादत में रहते थे प्रार्थना में रहते थे उतनी देर इसराइली जीतते जाते थे प्रिये दमपतियों मता पिता जब तक आपके हाथ बरमिश्वर की अबादत में उच्छे रहेंगे आपकी संतान जीतती जाएगी आध्यात्मिक युद्ध में वो जीत हासिल करेगी शतान डर के भागेगा क्योंकि येशु के वचन उसके नाम और अबादत से प्यारे भाईयो और बेनों वो दूर चला जाता है छोड़ कर भाग जाता है येशु का नाम पावन नाम सामर्थी नाम आईए हम उन बातों के लिए प्रभू से दया की याचना करें शमा मांगें जब हम इमांदार नहीं रहे हम अपने जीवन में प्रलोबन में गिर गए हम प्रभू से दूर चले गए विशम परिस्थितियों में हमने अनेक प्रकार के शगुन विचारने शुरू किये उन बातों के लिए शमा की याचना करें मैं पापनी हूँ प्रभू जी तूने मुझे अपनाया फिर भी मेरे मसीहा मैंने तुझे तुकराया मैंने तुझे तुकराया मैं पापी हूँ प्रभू जी तुने मुझे अपनाया पिर भी मेरे मसीहा मैंने तुझे तुकराया मैंने तुझे तुकराया मैं पापी हूँ प्रभू जी मैंने छोड़ा तुझको पाप को मैंने न छोड़ा मैंने छोड़ा तुझको पाप को मैंने न छोड़ा पिर भी मेरे मसीहा तुने न मुझे को छोड़ा तुने न मुझे को छोड़ा मैं पाती हूँ प्रभू जी तुने मुझे अपनाया पिर भी मेरे मसीहा मैंने तुझे तुकराया मैंने तुझे तुकराया मैं पाती हूँ प्रभू जी याद आता है मुझे को क्रूस का वो नजारा मेरे गुनाहों के खातिर बहती है कूँ इधारा मैं पाती हूँ प्रभू जी तुने मुझे अपनाया पिर भी मेरे मसीहा मैंने तुझे तुझे तुकराया मैंने तुझे तुकराया मैं पाती हूँ प्रभू जी सज है प्रभू बया कीजिये हम पर तेरा वचन अमारे जीवन में पूरा होने दे प्रेजनो प्रवक्ता ग्रंत अध्याई 37 पत संख्या 19 प्रभू का वचन कहता है सबसे महत्व पूर्ण बात ये है कि तुम सर्वोच प्रभू से प्रात्ना करो जिससे वह तुमको सत्त के मार्ग पर ले चले दाइना हाथ उठाकर अंगिकार करेंगे हालिलूया प्रभू का वचन कहता है सबसे महत्व पूर्ण बात ये है कि तुम सर्वोच प्रभू से प्रात्ना करो जिससे वह तुमको सत्त के मार्ग पर ले चले हालिलूया ये शाय नभी का ग्रंत अध्याई पच्पन पत संख्या छे पत संख्या छे रभू का वचन कहता है जब तक प्रभू मिल सकता है तब तक उसके पास चले जा जब तक वह निकट है तब तक उसकी दोहाई देती रहे हालिलूया पत्रभू कहता है मतिकासू समचार अध्याई साथ पत संख्या साथ मांगो और तुम्हें दिया जाएगा खट खटाओ और तुम्हारे लिए खोला जाएगा धूंडो और तुम्हें मिल जाएगा जो मांगता है उसे दिया जाता है जो खट खटाता है उसके लिए खोला जाता है जो धूंडता है वो पा जाता है आलेलुया ये प्रभु येशु मेरे जीवन में आपकी इच्छा पूरी हो जाए ये प्रभु येशु मैं अपने जीवन से सारी बुराई को इर्श्या और जलन क्रोध और आलस्पन निराशा और हर प्रकार की बुराई अपने जीवन से अलग करता हूँ अमेन अलेलुया अपने हातों को जोड़े मैं आपके लिए प्राथना करूँगा आपका घर प्रभु की मामूरी और चंगाई से भर जाए जितने भी लोग इस वक्त आंसु बहाते हुए प्राथना कर रहें प्रभु आपको मसा करे प्रदान करे आज की इस इबादत में प्रभु ने संदेश दिया कि तुम प्राथना करते रहो अपने बुद्धी पर निर्भर मत रहो विशम परिस्थितियों में प्राथना दुग नि कर दो पवित्र आत्मा तुम पर उत्रेगा और तुमें सब कुछ समझा देगा इसलिए प्यारे भाईयों और बेहनों अपने सिरों को जुकाएं इस वक्त आप जहां कहीं भी हो विश्वास के साथ इस अनॉइंटिंग को आप ग्रहन करें दया करने वाले चंगा करने वाले ये सुराजा मैं तेरा दास तुझसे निवेधन करता हूँ तेरे वचन के ध्वारा आज इन सारे लोगों के जीवन में आशिश आजाए चंगाई आजाए तेरा पवित्र आत्मा इनकी अगवाई करें इनके घरों में तेरी शान्ती विराजे और प्रभु येसु इने आशिश प्रदान कर मैं तेरा दास तेरे चरणों में समर्पित करता हूँ ए प्रभु येसु जितने भी लोग बिमार हैं लाचार हैं चल फिर नहीं सकते लकवे से पिडित हैं अस्तमा के रोग से पिडित हैं इन पर दया कर दे इनके पापों को गुनाहों को माफ कर दे जाने अन जाने में हमसे जो गलतियां हो गएं शमा कर दे पूर्व जों से चलिया आई निरतक जीवन चरिया के लिए हम तुसे शमा की आजना करते हैं तेरा आत्मा हम पर अधिकार ले है पिता परमिश्वर अपने पवित्र दाहिने हाथ से हमें बचा शेतान के सारे शड्यंत्रों से धूर्थता की आत्मा से हमें बचा दुर दिन में हम तेरे पवित्र अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग करते हुए शैतान की धूर्तता का सामना कर सके ए प्रभु ये सुदेश के अधिकारियों नेताओं पर धर्माधिकारियों पुरोहितों पर लोकदर्मियों पर दया कर जिससे तेरी मैमा अमारे जीवन में परिवारों में होती रहे इन घरों में तेरी मैमा सदा होती जाए हमारे हाथ पेरों में बल प्रदान कर जिससे हम तेरी मैमा में सदा अपने आपको समर्पित करते जाए तू दया का राजा है दया करने वाला है चंगा करने वाला है जीवन देता शान्ती प्रदान करता है आनंद देता तू सच्छा चरवाहा है तू पाक है तेरा नाम पवित्र है मैं तुझ परास रखता हूँ तू मेरी प्राथना को सुनता और कुबूल करता है ए पिता मैंने जो कुछ तुझ से मांगा है उसमें मेरी नहीं बल्कि तेरी इच्छा पूरी हो जाए इने लाहिलाज मेमारियों से अजाद कर इनके दुखों को हलका कर इनके दफ्तरों में आशेश प्रदान कर इनके खेद खलियानों चौक्टों बिचानों को अपने पवित्र लव से मसा कर दे यात्रा में इनकी सहायता कर इनके आगे आगे चलने की करपा कर और इनकी अगवाई कर जैसे तुने इसराइलियों की अगवाई की हम ये प्रार्थना करते हैं हमारे उद्धार करता ये सुप्रभू के द्वारा आमीन